Hello and welcome to PYQpedia. हम लोग असिस्टेंट प्रोविडेंट फंड कमिश्नर के previous year paper के एनालिसिस कर रहे हैं। 2012 के एनालिसिस हम लोग पहले ही कर चुके हैं। 2015 में हम लोग पार्ट वन किए थे, जिसमें मैं आपको मैथ्स एंड स्टैट्स के क्वेश्चन किए थे एंड इंग्लिश के भी क्वेश्चन उसमें हम लोगों ने किए थे। Industrial relation, labour laws, social security and accounting के जो भी क्वेश्चन थे वो हम लोगों ने किए थे। इसके बाद आपको इसमें जो है आ, आपको हाँ इतने सारे किए थे अराउंड, ये सिक्सटी क्वेश्चन के अराउंड था। आज जो हम लोग करने वाले हैं बाकी, तो जिनको ये सारी चीज़ें देखनी है, स्टैट्स भी थे उसमें, तो जिनको ये सारी चीज़ें देखनी है ठीक है वो फर्स्ट पार्ट देख लें। और आज जो हम लोग करने वाले हैं वो हैं पॉलिटी के क्वेश्चन होंगे, इकोनॉमी के, कुछ ज्योग्राफी के होंगे एंड करंट अफेयर्स के भी क्वेश्चन होंगे एंड हिस्ट्री के क्वेश्चन होंगे। तो ये आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। So let's start the session. इसकी जो पीडीएफ होगी वो आपको टेलीग्राम चैनल PYQ_Pedia पे मिल जाएगा। Okay, so let's start the session. पहला क्वेश्चन क्या है हमारा कि what is the number of states and union territories in India. ये 2015 में चूँकि पेपर हुई थी 2016 में, तो उसके अकॉर्डिंग इसका आंसर दिया गया है। बट अभी अगर प्रेजेंट में बात करें तो हमारे पास कितने हैं, अट्ठाईस स्टेट हैं एंड एट यूनियन टेरिटरीज, ठीक है, एट यूटी। अब एट यूटी जो हैं वो आपको कौन कौन हो गए, एक अंडमान एंड निकोबार आइलैंड हो गए हैं, अंडमान एंड निकोबार। इसके बाद आप एक देखो चंडीगढ़ हो गए, तो चंडीगढ़ हो गए, एक आपको दिल्ली हो गया और जे एन के हो गया, लद्दाख हो गया, ठीक है, पुडुचेरी हो गया। इसके बाद आपको लक्षद्वीप हो गया, लक्षद्वीप हो गया। और अभी जो मर्ज किया गया था, अच्छा दिल्ली हो गया, सो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, और एट्थ जो हो गया वो दादरा एंड नगर हवेली और दमन दीव, इसको मर्ज किया गया है, ठीक है ना, एंड दमन एंड दीव को, ठीक है। और जम्मू कश्मीर को अभी चेंज कर दिया गया था, है ना, स्टेट हटा करके जम्मू कश्मीर लद्दाख को यूटी बनाया गया था। तो ये अट्ठाईस स्टेट एंड एट यूनियन टेरिटरीज अभी है, ठीक है। तो ये उस समय के अनुसार से इसका क्वेश्चन था। Okay, so the answer is, आपकी एक्सप्लेनेशन दी हुई है कि कौन कौन से स्टेट्स हैं, उसके कैपिटल्स हैं और कौन कौन यूटी हैं। अगला क्वेश्चन है, under the constitution of India which of the following statements are correct. कौन सा सही है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के तहत? द कॉन्स्टिट्यूशन इज सुप्रीम, बिल्कुल सही है, कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो सुप्रीम है।
इसके बाद है कि there is a clear division of power between the union and the state government. हाँ, यूनियन और स्टेट के बीच में पावर है कि कौन सी चीज़ें यूनियन को करनी है, कौन सी स्टेट की करनी है। जैसे आप सेवेंथ शेड्यूल में देख सकते हैं कि लिस्ट है, union list, state list and concurrent list है, तो क्लियर डिवीजन ऑफ पावर है, ये भी सही है। Amendment to the constitution have to follow the prescribed procedure. हाँ, जो प्रोसीड्योर है उसी को फॉलो करके आप कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंडमेंट कर सकते हैं। सो वन टू एंड थ्री सही है। और फोर्थ है the union parliament and the state legislature sovereign. ये मतलब मोनार्क, मतलब कि जो है सो पार्लियामेंट है, जैसे ब्रिटिश में है, ठीक है ना। तो वैसा कुछ नहीं है कि पार्लियामेंट सोवरिन नहीं है कि पार्लियामेंट को जो मन होगा वो नहीं किया जा सकता है, तो ये गलत हो गया हमारा। The preamble to the constitution can not be invoked to determine the ambit of fundamental right, ठीक है ना। जो हमारा प्रियम्बल है, है ना, to the constitution can not be invoke to determine the ambit of fundamental right, ये हमारा गलत है क्योंकि जो प्रियम्बल है उसको भी संविधान का पार्ट माना गया है and the preamble can be preamble can be invoke to determine the ambit of fundamental right, ठीक है ना। तो ये हो गया गलत। तो हमारा पूछ रहा है सही क्या होगा, so the answer is one two and three. Okay, अगला क्वेश्चन है the right to free and compulsory education act two thousand nine. तो राइट, अब आप सोच लीजिए कि एट्टी सिक्स्थ जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हुआ था वो कब हुआ था, ये जो 2002 में हुआ था। तो यहाँ पे क्या किया गया था कि आर्टिकल, एक आर्टिकल ऐड किया गया था आर्टिकल 21 ए, और आर्टिकल 21 ए में क्या किया गया था कि free and compulsory education to all children is the age group छः से चौदह बरस के बच्चों के लिए फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन। और उसी के बाद ये एक एक्ट निकाला गया था right to free and compulsory education act two thousand nine. So the answer is D, ठीक है। अगला क्वेश्चन है the prime minister of India is a member of the Rajya Sabha. अगर prime minister of India Manmohan Singh थे, राज्यसभा के मेंबर होंगे, तो इसमें से क्या सही है? He can make a statement only in the Rajya Sabha. नहीं, मेंबर हैं, अगर प्राइम मिनिस्टर हैं तो वो दोनों में दोनों में जाके बात कर सकते हैं, लोकसभा एंड राज्यसभा में। इवन मिनिस्टर भी आप स्टेटमेंट दे सकते हैं दोनों में। He has to become a member of the Lok Sabha within six month. नहीं, ऐसा नहीं है कि उनको लोकसभा का मेंबर बनना हो, राज्यसभा के मेंबर होकर के भी आपको आ, वो प्राइम मिनिस्टर बन सकते हैं। अगर किसी भी मेम ना लोकसभा के हैं ना राज्यसभा के हैं, देन सिक्स मंथ के अंदर में उनको कहीं ना कहीं किसी भी हाउस का मेंबर बनना पड़ता है, तो ये भी गलत हो गया। He will not be able to speak on the budget in the Lok Sabha. नहीं नहीं, अगर राज्यसभा से है तो हमने पहले ही बात कर दी है कि आप प्राइम मिनिस्टर या मिनिस्टर बात वो वो स्टेटमेंट दे सकते हैं किसी भी हाउस में, तो ये भी गलत हो गया। He will not be able to vote in favour in the event of the non confidence. हाँ बिल्कुल, नॉन कॉन्फिडेंस मोशन अगर लोकसभा में आती है तो लोकसभा के चूंकि मेंबर नहीं है प्राइम मिनिस्टर, राज्यसभा के मेंबर है तो वो वोट नहीं दे पाएंगे, तो ये हमारा सही है। So the answer is D. Okay, अगला क्वेश्चन है Which one of the following form the basic premises of for developing the Indian constitution. जो एक हाँ, बहुत सारी चीज़ें बहुत जगह से ली गई थी, ठीक है ना, लेकिन जो जैसे बाइकैमरलिज्म ली, ली गई थी ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से, तो बहुत सारी चीज़ें, लेकिन जो बेसिक चीज़ें, बेसिक प्रीमाइसेस थी, मतलब कि एक बेस बनाया गया था जहाँ से मैक्सिमम चीज़ें ली गई थी, वो था the government of India act 1935। ठीक है, आसान क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है द मलिमत कमेटी 2003, 2003 में एक कमेटी बनाई गई थी, वो किस चीज़ के लिए बनाई गई थी? एक्चुअली ये कमेटी बनाई गई थी 2000 में, 2000 ईस्वी में, और इन्होंने रिपोर्ट दी थी 2003 में, और ये बन, ये बनाया गया था to reform the criminal justice system in India. Okay, so this is the explanation. अगला क्वेश्चन है the parliament can make any law for whole और any part of India for implementing international treaties. किसी भी इंटरनेशनल ट्रीटी के को पार्लियामेंट लॉ बना सकता है, ठीक है ना। उसमें with the consent of all the state, सारे स्टेट से कंसेंट लेना पड़ेगा, with the consent of majority of the state, with the consent of the state, state concern, जिस स्टेट के लिए बनाना होगा उससे कंसेंट, या without the consent of any state. तो आपको मैं बता दूं कि आर्टिकल 253 कहता है कि parliament has power to make any law for the whole और any part of the territory of India for implementing any treaty, कोई भी ट्रीटी हो, एग्रीमेंट हो या कन्वेंशन हो, विथ एनी अदर कंट्री और कंट्रीज, और any decision made at any international conference, association और अदर बॉडी। ये हमारा आर्टिकल 2253 कहते हैं, इसमें कोई कंसेंट लेने की ज़रूरत नहीं है। So the answer is D. आपको एक्सप्लेनेशन दी हुई है कि parliament article 253, parliament has power to make any law for the whole और any part of the territory of India for implementing any treaty, agreement और convention with any other country और कंट्रीज और any decision made at any international conference, association और अदर बॉडी। तो ये पार्लियामेंट का पावर है, इसमें स्टेट की कोई कंसेंट की जरूरत नहीं है। Which of the following are the roles of, पूछा जा रहा है कि फाइनेंस कमीशन की ऑफ इंडिया के क्या रोल्स हैं। अब इसमें क्या है कि फाइनेंस कमीशन आर्टिकल 280 में कहा जाता है कि एक फाइनेंस कमीशन होना चाहिए, है ना। और फाइनेंस कमीशन की ड्यूटी क्या होगी, जैसे कि the distribution of money collected through tax के थ्रू जितने पैसे आ रहे हैं उसका डिस्ट्रीब्यूशन करना, ठीक है। Evaluation of centrally sponsored scheme, evolve principle based on which funds are allocate, किस बेसिस पे फंड्स एलोकेट होंगे ये भी है। 5 ईयर प्लान बनाना इनका काम है नहीं, ठीक है ना। 5 ईयर प्लान बनाना फाइनेंस कमीशन का काम नहीं है, तो फोर्थ तो ऐसे ही गलत हो गया। अब एन पहला सही है, the distribution of money collected, तो पहला सही है तो आंसर तो ये हो जाएगा। So first and three is right. Evolution of centrally sponsored scheme को इवोल्यूट करने के लिए फाइनेंस कमीशन नहीं बैठाई गई है। फाइनेंस कमीशन का काम है, आर्टिकल 280 में लिखा हुआ है कि the distribution between the union and state of, ठीक है ना, जितनी भी टैक्स आती है उसको यूनियन स्टेट के बीच में और बिटवीन स्टेट्स में भी आ, कैसे, ठीक है ना, कितना यूनियन का यूनियन स्टेट में कितना बटेगा और स्टेट स्टेट के बीच में कितना होगा, किसको ज़्यादा मिलेगा किसको मिलेगा, ये finance commission of India decide करता है, ठीक है। So this is the explanation. अगला क्वेश्चन है, what was the position held by doctor Sarvepalli Radhakrishnan before he become vice president of India बनने से पहले ये आ, कौन सा पोस्ट रखते थे? सो, ये ambassador to the Soviet Union Russia, ठीक है ना, के एम्बेसडर हुआ करते थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, speaker of the Lok Sabha appoints the chairman of the public account committee, ठीक है। पब्लिक अकाउंट कमेटी कब आई थी? सबसे पहले 1921 में इंट्रोड्यूस की गई थी। और जो government of India act, government of India act 1919, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, मॉन्टफोर्ट रिफॉर्म्स, तो मॉन्टफोर्ट रिफॉर्म्स में भी इसका सबसे पहले मेंशन था, क्लियर। अब पब्लिक अकाउंट कमेटी हर साल बनती है, एवरी ईयर, एवरी ईयर बनता है। अब इसमें जो चेयरमैन होती है वो कौन करता है? Speaker of the Lok Sabha appoints the chairman of public account committee, तो ये सही है। अब इसमें टोटल मेंबर जो होते हैं 22 होते हैं, उसमें 15 जो होते हैं वो लोकसभा के होते हैं और 7 जो होते हैं वो राज्यसभा के होते हैं। और इसमें क्या होता है कि किसी मिनिस्टर को, मिनिस्टर को मेंबर इसमें नहीं बनाया जा सकता है, ठीक है। और इसका काम क्या होता है, जैसे कि एनुअल ऑडिट रिपोर्ट, जैसे जैसे controller and auditor general of India report बनाती है और रिपोर्ट पार्लियामेंट में जाती है, ठीक है ना, प्रेसिडेंट उस रिपोर्ट को पार्लियामेंट में देती है। अब पार्लियामेंट में देती है तो वो जो रिपोर्ट होती है उसको एग्जामिन करने का, ठीक है ना, आ, काम जो है सो वो पब्लिक अकाउंट कमेटी करती है, clear. So members of the parliament, eminent person from industry and trade are the members of the public account committee. गलत हो गया, ये लोकसभा राज्यसभा के मेंबर होते हैं, ठीक है। So answer statement 1 is right, ये आपको एक्सप्लेनेशन है, ठीक है। So this is all about the polity section. Now we are going to start with the history section. So what is the chronological sequence of the following events, ये इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। सो इसके क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस क्या है? पहला फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत क्या हुआ? बाबर और लोदी के बीच में हुई थी। कब हुई थी? 21 अप्रैल 1526 बाबर और लोदी के बीच में। वियतनाम वार जो हुआ था वो 1955 से 75 के बीच में हुआ था। फ्रेंच रिवॉल्यूशन, फ्रांस की क्रांति जो हुई थी 1789 से 1799 के बीच में हुई थी। फर्स्ट गल्फ वार जो है वो 1990 से 91 के बीच में हुआ था। और वर्ल्ड वार तो आपको पता होगा कि 28 जुलाई 1914 से लेकर के 11 नवंबर 1918 तक हुआ था। अब आप इसमें देख सकते हैं सबसे पहले कौन हुआ था, तो सबसे पहला जो है ये 1526 वाला हो गया, ये तो पता ही है सबको कि पानीपत की युद्ध सबसे पहले हुई थी, तो पहला हो गया। तो अगर क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस में लिखना है तो ये दोनों तो ऑप्शन ऐसे ही चला गया। देन 1526 के बाद जो हमारा आता है वो कौन सा आ जाएगा, वो फ्रेंच रिवॉल्यूशन 1700 ईस्वी का फ्रेंच रिवॉल्यूशन आ जाएगा। तो 1 के बाद 3, तो एक ही आंसर है 1 3 5 2 4। Okay, so this is the answer.
अगला क्वेश्चन है, a branch of scholarship that flourished in Europe, ठीक है ना, particularly from the fifteenth to the eighteen, पंद्रहवीं से अठारहवीं सदी तक एक ब्रांच, ठीक है ना, स्कॉलरशिप का ब्रांच बहुत फला फूला था। And was devoted to the appreciation, chronicling and classification of historic and non organic relics, monuments and old text. ये जो स्टडी है, है ना, ओल्ड या रेयर ऑब्जेक्ट की चीज़ों की स्टडी करना, ये एक ब्रांच बहुत ज़्यादा वहाँ पे ये हुआ था, क्या कहते हैं उसको, आप क्या कह सकते हैं, बहुत ज़्यादा ही इसका प्रचार प्रसार हुआ था। तो ये कौन सा था? ये आर्कियोलॉजिक था, पुरातत्व विज्ञान, हिस्ट्री था, आर्किटेक्चर था। आर्किटेक्चर तो घर वर बनाने का ये होगा नहीं, हिस्ट्री की बात चल नहीं रही है। पुरानी चीज़ों को, जो पुरानी रिलिक्स हैं, मॉन्यूमेंट्स हैं, ओल्ड टेक्स्ट हैं, है ना, उसके बारे में स्टडी की बात चल रही है, ठीक है। तो ये जो होता है वो किसकी हो गई, ये आ, कौन सी थी? तो ये होता है एंटी एंटीक्वेरियनिज्म। एंटीक्वेरियनिज्म का मतलब क्या होता है? टू स्टडी ऑफ ओल्ड, पुरानी, and rare object, rare object की स्टडी करना और उसकी हिस्ट्री के बारे में पढ़ना। तो ये ये ब्रांच बहुत ज़्यादा ही उस समय में, ये क्या कहते हैं उसको, बहुत ही ज़्यादा फली फूली थी, ठीक है। So the answer is D. अगला तो ये आपका एक्सप्लेनेशन है कि इसका मीनिंग क्या होता है। अब ये क्वेश्चन है कि which of the following statements are correct respect स्त्री धन। अब स्त्री धन क्या है? देखो आप स्त्री धन जो है सो ये अगर आप हिंदूज एक्ट आप जानते होंगे कि जो हिंदू सक्सेशन एक्ट, एक्ट हिंदू ये सक्सेशन एक्ट आई थी, कब आई थी? 1956 में। इसका सेक्शन 14 कहता है, सेक्शन 14 में लिखा हुआ है कि जो स्त्री धन क्या होता है कि जितनी भी, है ना, एक वीमेन अपने पूरी लाइफ टाइम में जो भी मूवेबल या इमूवेबल प्रॉपर्टी गिफ्ट ये रिसीव करती है, ठीक है ना, वो क्या होता है, वो स्त्री धन होता है, ठीक है, क्लियर। तो अब क्या है स्त्री धन, ये dowry is a different thing, dowry और स्त्री धन में अंतर है। स्त्री धन क्या हो गया कि आपको एक वीमेन अपनी पूरी जो लाइफ टाइम होती है उसमें जो भी चीज़ें रिसीव करती है, चाहे वो मूवेबल प्रॉपर्टी या इमूवेबल प्रॉपर्टी या गिफ्ट हो गया। अब क्या है कि और उस पर पूरी राइट किसकी होती है, वीमेन की राइट होती है। अगर वीमेन की डेथ हो जाती है तो उसके चिल्ड्रन को, या तो जो अपना नेचुरल चिल्ड्रन होगा या लीगली अडॉप्टेड होगा, उनका हक, उनका उस पर हक होगा। अब हम लोग क्वेश्चन पढ़ते हैं। Various types of movable property gifted to a women on various occasion during her life time, ठीक है, जैसे कि ओकेजन हो गया prior to marriage, at the time of marriage, child birth के समय में, विडोहुड के समय में, कभी भी मिलता है वो, तो ये सही है। Various types of movable property gifted to a women at the time of her first marriage, ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ कि पहली मैरिज के समय जो मिलता है वो, ठीक है ना, पूरी लाइफ टाइम में हर ओकेजन पे जो मिलता है वो स्त्रीधन हो गया, ठीक है, उसके अपने घर से। तो दूसरा गलत हो गया, दूसरा गलत हो गया, तो ये ऑप्शन तो चली गई।
तो पहला सही है। अब क्या है, on the women's death this wealth could be inherited by her children and husband, husband के द्वारा नहीं किया जा सकता है, ठीक है ना। तो तीसरा गलत हो गया, तो आंसर क्या हो गया, वन एंड फोर, ठीक है ना। On the women's death this wealth could be inherited by her natural legally adopted children with none of the son in law having any claims और एनी पार्ट ऑफ द, सिर्फ बच्चे का होता है, चिल्ड्रन का, ठीक है ना, उसका उस पर हक होता है। So one and four is the answer, ठीक है, ये हमारा एक्सप्लेनेशन है। इसके बाद क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Khilafat committee accepted Mahatma Gandhi suggestion for a non violent non cooperation protest against the government. को कहाँ पे ऐसी मीटिंग हुई थी इसके बारे में आपको नौ जून, ठीक है ना, नाइन्थ ऑफ जून दो हज़ार बीस को एक होती है मीटिंग। कहाँ पे होती है? खिलाफत कमेटी की मीटिंग होती है इलाहाबाद में, ठीक है। और इलाहाबाद में गांधी जी की खिलाफत कमेटी जो होती है वो गांधी जी के सजेशन को मानती है कि हम लोग नॉन वायलेंट एक नॉन कोऑपरेशन प्रोटेस्ट करेंगे गवर्नमेंट के अगेंस्ट में, और उसमें कहा जाता है कि गवर्नमेंट को कि गांधी जी को कि आप इस मूवमेंट को लीड कीजिए। सो तो कहाँ पे था? इलाहाबाद में। Okay, so this is the explanation. अगला क्वेश्चन है, which of the following statement reflects the distinctive features about sixth century B C Gana और संघ। छठी शताब्दी में गना और संघा के बीच में, गना और संघा के बारे में कौन सी फीचर जो है वो सही है? ओके, तो पहला क्या है कि the ancient Indian Gana, Gana were oligarchies. Oligarchies का मतलब क्या होता है? जो कुछ स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल हैं जिसपे, जिसपे, जिसका कंट्रोल है पूरे ऑर्गेनाइजेशन पे। तो पहले यही होता था। The ancient Indian Gana were non six century की बात चल रही है, नॉन मोनार्कियल, कोई राजा वाजा नहीं होते थे, है ना, गैर राजतंत्रीय होते थे, तो ये भी सही है। मगध, कोसल, वत्स एंड अवंती, ये जो है सो पावरफुल स्टेट हुआ करते थे, ये भी सही है। The procedure of the Buddhist monastic order Sangha were patterned on the Sangha politics, ठीक है ना, ये भी हमारा सही है कि बौद्ध मठ की जो व्यवस्था थी, ठीक है ना, उसकी जो कार्यप्रणाली कार्यविधियाँ थी, ठीक है ना, वो राजनीति से प्रेरित होती थी, तो ये भी हमारा सही है, ठीक है। So the answer is B, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, what is the chronological sequence of the following development. अब अगर आप इसमें एनसीईआरटी देखोगे, ठीक है ना, तो एनसीईआरटी में ये दिया हुआ है कि बिफोर द एटी सिक्सटीज, अठारह सौ साठ से पहले क्या होता था कि अठारह सौ सात से पहले जो कॉटन का एक्सपोर्ट था, थ्री बाई फोर्थ टोटल जितने भी कॉटन के एक्सपोर्ट होते थे, ठीक है ना, ब्रिटेन को रॉ कॉटन, रॉ कॉटन जो ब्रिटेन जाते थे वो कहाँ से जाते थे? अमेरिका से, ठीक है, तो अमेरिका से जाते थे। अब अमेरिका में ये प्रॉब्लम चिंता सताने लगी कि भाई अगर मान लेते हैं किसी भी कारण अमेरिका से नहीं आया तो पूरा कारोबार ख़त्म हो जाएगा। तो अठारह सौ सत्तावन में एक कंपनी बनाई गई और उस कंपनी का काम क्या था, उस कंपनी का एक नाम था मैनचेस्टर कॉटन कंपनी अठारह सौ उनसठ में हुआ था। अब इसमें क्या है, अठारह सौ सत्तावन में एक कॉटन सप्लाई एसोसिएशन बनाई गई थी और अठारह सौ उनसठ में कंपनी बनाई गई। उस कंपनी का ये काम था कि भाई और पॉसिबिलिटी देखने का कि मान लीजिए अमेरिका में कुछ प्रॉब्लम आ गई तो फिर हमें रॉ कॉटन कहाँ से मिलेगा। तो वो लोग जब ढूंढते हैं तो उनको एक इंडिया का जो क्लाइमेट है और वो ऐसा लगता है कि इंडिया के क्लाइमेट एज पर द कि कॉटन वहाँ पे अच्छी तरह से हो सकता है, सूटेबल सॉइल भी है वहाँ पे, तो वो लोग इंडिया को, और लेबर भी चीप है, तो इंडिया को वो लोग चूज करते हैं। अब होता क्या है कि अठारह सौ इकसठ में हो जाती है, ठीक है, सिविल वार। तो जैसे ही सिविल वार होती है तो सिविल वार होती है तो अब ये लोग ढूंढ के रखे रहते हैं। तो फिर क्या होता है कि वहाँ पे जो कॉटन कॉटन है, रॉ कॉटन का अमेरिका से वो लेस देन थ्री परसेंट, तीन परसेंट से भी कम इम्पोर्ट स्टार्ट हो जाती है, मतलब उस तीन परसेंट ही आ पाता है। आप समझ रहे हैं, लेस देन थ्री परसेंट आप अमेरिका एक्सपोर्ट कर पाता है, क्लियर। तो ब्रिटेन कम जा पाता है। अब इसमें क्या प्रॉब्लम हो गई, तो अब इसको कहीं ना कहीं से रॉ कॉटन चाहिए तो इंडिया से लेता है, तो इंडिया में हो जाता है, इंडिया में कॉटन बूम रहता है। लेकिन अठारह सौ पैंसठ तक, इकसठ से पैंसठ तक चलता है सिविल वार। तो अठारह सौ पैंसठ जैसे ही होता है तो सिविल वार जैसे ही ख़त्म होती है तो क्या होता है, फिर से रिवाइव हो जाता है और इंडिया का एक्सपोर्ट जो है सो डिक्लाइन हो जाता है। तो सिविल वार के बाद डिक्लाइन हो जाता है, ठीक है, और सिविल वार से पहले कॉटन बूम इन इंडिया। तो आप देख लीजिए क्या ऑप्शन होगा इसमें। So two three one, civil war of America खत्म होने के बाद decline in the export of Indian cotton, ये एनसीईआरटी में लिखी हुई है, ठीक है, so direct from the NCERT. अगला क्वेश्चन है अपार्थाइड क्या है। अब ये आपको पता है, ये भी एनसीईआरटी में है कि ये सिस्टम है रेशियल डिस्क्रिमिनेशन का, पॉलिसी ऑफ रेशियल सेग्रीगेशन, ये साउथ अफ्रीका में होता था। देख लीजिए एनसीईआरटी का है। Apartheid was the name of a system of racial discrimination unique to South Africa, ठीक है ना। The white Europeans impose this system on South Africa during the seventeenth and eighteenth century, ठीक है, तो ये एनसीईआरटी से डायरेक्ट ली गई है। अगला क्वेश्चन है which of the following industry were first establish during the British rule in India. अब ये क्वेश्चन जो है पिछले साल भी पूछा था 2012 में, दैट्स मीन्स कि पिछले एग्जाम में 2012 में ये सबसे पहले तो इंडस्ट्री जो थी हमने बताई थी आपको कि कॉटन की थी, कॉटन, जूट, फिर कोल माइन है ना, एंड रेलवेज, ये मैंने बताया था आपको। The first modern industries in India were cotton, jute, coal mine and railway. तो कॉटन एंड जूट जहाँ पे भी होगा वो आंसर हो जाएगा। सो दिस, तो ए हो गया हमारा आंसर। ये पिछले 2012 में भी ये क्वेश्चन पूछा था, अब देख लीजिए डायरेक्ट एनसीईआरटी से। अगला क्वेश्चन है ऑल इंडिया रेडियो के बारे में क्वेश्चन है। सो ऑल इंडिया रेडियो, ठीक है ना, so it is govern by the Prasar Bharati board, ठीक है।
It was so named in 1936 में नेम इसका ऑल इंडिया रेडियो पड़ा। It does not provide D T H service, नहीं, All India Radio D T H service provide करती है। और F M Rainbow and F M Gold जो है इसकी सब्सिडरी चैनल है और ये प्रसार भारती के द्वारा होती है। तो तीसरा नहीं होगा, बाकी जो भी, तो आंसर क्या हो जाएगा, सी। अब इसका एक्सप्लेनेशन हमने विकीपीडिया से ली है, आप देख लीजिए कि All India Radio officially known since 1950 as Akashvani, ठीक है, संतावन से इसका नाम आकाशवाणी है पड़ा है, ठीक है ना। Is the national public radio broadcast of India and is division of Prasar Bharati, ठीक है। It was establish in 1936। और डी टू एच भी इनका डी डी फ्री डिश है, जिसमें आप A I R F M Rainbow है, A I R F M Gold Delhi है, तो यही पूछा गया था, ठीक है। तो इसका आंसर आप देख लिए। अगला क्वेश्चन है गांधी इरविन पैक्ट जो 1931 में हुई थी उसके बारे में हुआ था। तो जो एन सी ई आर टी में लिखी हुई है कि गांधी इरविन पैक्ट में टर्म ये था कि सिविल डिसोबीडियंस ऑफ जो चल सबने अवज्ञा आंदोलन जो चल रहा था वुड बी कॉल्ड ऑफ, ठीक है। तो suspension of the civil disobedience ये सही है। दूसरा क्या इसमें बात था कि जो ऑल प्रिजनर्स होगा वो रिलीज करना है, तो रिलीज ऑफ पॉलिटिकल प्रिजनर ये भी है। इसके बाद तीसरा क्या था इसमें कि जो साल्ट मैन्युफैक्चर है वो आपको अलाउ करना है, मतलब नमक बनाने का अलाउ करना है। ये तीन चीज़ें जो एन सी ई आर टी में दी हुई है, मेन एस्पेक्ट है। तो take part in Shimla conference ऐसा कुछ नहीं था, वो उस समय राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस था, तो राउंड टेबल सेकंड में कन्वर्ट कॉन्फ्रेंस में जाने के लिए भी और राउंड टेबल आरटीसी में जाने के लिए बात हो है, शिमला कॉन्फ्रेंस का इसमें कोई बात ही नहीं है। Pay taxes for the period of civil disobedience, ये भी कुछ ऐसा नहीं है कि जिस सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के समय में टैक्स पे करने के लिए, तो ऐसा नहीं है। तो 1 and 4 is the answer. ये एनसीईआरटी में है, Gandhi Irwin pact by the terms of which civil disobedience would be called off, all prisoners released and salt manufacture allowed along the coast. Themes and world Indian history का ये क्वेश्चन है, ठीक है। अब क्या है, okay, so this is all about the history portion. Now we are going to start with the economy portion. Unbalanced growth is hypothesized when, कब होता है अनबैलेंस ग्रोथ? अब इसका ना हमने ये यहाँ पे जब when active sectors need to and do energize sluggish sectors, okay. तो अनबैलेंस ग्रोथ हाइपोथेसाइज तब होता है जैसे कि मान लेते हैं कि जो एक्टिव सेक्टर्स है, ठीक है ना, तो जो बंद है, है ना, स्लगिश सेक्टर है, जो बंद पड़े सेक्टर है, उसको उस पर ज़्यादा फोकस करना, ठीक है ना, वो बोलते हैं अनबैलेंस ग्रोथ। अब हम इसको एक्सप्लेनेशन आपको दिखाते हैं। इस ये टर्म किसने दिया था? Hirschman, Rostow, Fleming and Singer propounded the theory of unbalanced growth as a strategy of development to be used by the underdeveloped country. This theory stresses on the need of need of investment in strategic sector of the economy instead of all the sectors. सारे पर एक साथ करने से बढ़िया कुछ स्ट्रेटजिक है उसको, जैसे कोई बंद पड़ा हुआ है उस पर आपको करना है, है ना।
तो अगर आप उस पर करोगे बंद पड़े पे तो ऑलरेडी वो इफेक्ट पड़ जाएगा। According to this theory the other sector would automatically develop themselves through what is known as linkage effect. एक दूसरे लिंक है, अगर जो सेक्टर खराब पड़ी हुई है, ठीक है ना, बंद पड़ी है या धीमी चल रही है, उसको अगर आप करोगे तो ऑटोमेटिकली दूसरे सेक्टर पे असर पड़ेगा। Okay, so the answer is active sectors need to and do energize sluggish sector. Active sector को स्लगिश सेक्टर मतलब हो गया कि बंद पड़े जो होगा ना, है ना, मंद, उसको, ठीक है, आपको क्या करना है, एनर्जाइज करना है, तो ये अनबैलेंस। Now transportation plays a good great role in economy. Which of the following modes of transportation है द हाईएस्ट इलास्टिसिटी? दो इसका आंसर एयर होनी चाहिए, ठीक है ना, एयर होनी चाहिए, बट UPSC ने इसका आंसर जो है सो रोड दिया है, क्योंकि एयर एक ऐसा है जिसमें थोड़ी भी कुछ भी अगर चेंजेस होते हैं तो आ, तो हाईएस्ट इलास्टिसिटी इलास्टिसिटी पूछ रहा है, तो थोड़ा भी फेयर चेंज हो गया तो उसकी बहुत इम्पैक्ट पड़ जाती है, ठीक है ना। तो आंसर ये होना चाहिए, बट UPSC ने रोड दी है। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट क्या है, how does an expansionary monetary policy affect the rate of interest and level of income. अब एक्सपेंशनरी मॉनेटरी पॉलिसी का क्या मतलब हो गया, इसका मतलब क्या हो गया कि गवर्नमेंट को मार्केट में पैसे ज़्यादा डालने हैं, ठीक है। तो अगर मान लेते हैं कि पैसे अगर मार्केट में ज़्यादा डालने हैं तो क्या करेंगे, ठीक है, ठीक है ना, अगर पैसे डालने हैं तो पैसे डालने हैं मतलब लोगों के पास पैसे देंगे ये। अगर मार्केट में ज़्यादा पैसे चाहिए तो लोगों के पास पैसे होने चाहिए, ठीक है। तो लोगों के पास पैसे होंगे तो क्या होगा, इसका मतलब क्या हो गया, raises the level of income, income की लेवल बढ़ेगी, है ना, और इंटरेस्ट रेट घटेगा, क्योंकि अगर पैसा ज़्यादा देना है तो बैंक को बोलना पड़ेगा कि भैया इंटरेस्ट रेट कम दो आप, ठीक है, तभी तो लोग लोन लेंगे, तो लोगों के पास पैसे होंगे। तो इसका मतलब हो गया कि लेवल ऑफ इनकम बढ़ेगा और रेट ऑफ इंटरेस्ट घटेगा। सो द आंसर हो जाएगा यही होगा, ठीक है ना। इंटरेस्ट रेट बढ़ा देंगे तो फिर लोग पैसे ही नहीं लेंगे, तो एक्सपेंशनरी मॉनेटरी पॉलिसी होगा ही नहीं, है ना। दोनों को बढ़ा देंगे, रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा देंगे तो फिर तो कैसे होगा, पैसे ही नहीं लोगों के पास होंगे तो इनकम कैसे बढ़ेगा। सो द आंसर इज ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, the problem of rupees was whose DSC thesis, ये किसकी थीसिस थी, ठीक है। ये दो, ये डॉक्टर बी आर अंबेडकर की थीसिस थी, और इन्होंने जो आप अगर देख सकते हो, ये मैंने एक्सप्लेनेशन है कि the problem of rupee by doctor B R Ambedkar, he presented as his doctoral thesis at the London School of Economics में। पीएचडी की थीसिस में इन्होंने 1923 में ये uh, आपको दो सौ सत्तावन पेज की पेपर प्रेजेंट की थी, है ना, द प्रॉब्लम ऑफ रुपी, ठीक है ना। इन्होंने in it Ambedkar tried to explain the troubles that were associated with the national currency of India the rupee, ठीक है ना। तो ये आपको वन लाइनर क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है, the when the government ownership in public sector is diluted, मतलब क्या हो गया कि आपको जैसे कि अभी हंड्रेड परसेंट आपके पास में है, किसी चीज़ की ऑनरशिप। अब आपने कहा कि आपके पास पैसे की ज़रूरत है तो आपने इसमें दस परसेंट बीस परसेंट जो भी होगा शेयर बेच दोगे, ठीक है। वो किसी प्राइवेट को या किसी भी कम, किसी भी कोई गवर्नमेंट कंपनी ही ले ले तो उसको क्या बोलेंगे, तो उसको बोलते हैं डिसइन्वेस्टमेंट। प्राइवेटाइजेशन हो गया कि पूरी तरह वो प्राइवेट को दे, एयर इंडिया इंडिया को दे दिया, दैट्स अ प्राइवेटाइजेशन हो गया। और डिफ्लेशन, इन्फ्लेशन तो होता है कि मनी की सप्लाई अगर कम हो गई तो वो डिफ्लेशन हो गया, तो that's a different point, different term. Privatisation होगा ना डिफ्लेशन। और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप होती है कि जैसे मान लीजिए गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों मिल करके अगर कोई काम कर रहा है तो, बट डाइल्यूट कर रहा है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग को, तो उसको डिसइन्वेस्टमेंट ही बोलेंगे। So the answer is C. अगला क्वेश्चन है consider the following items, okay, और इसमें पूछ रहा है कि which of the above items are included in GNP. तो पहले तो आपको पता होना चाहिए कि ये जीएनपी होता क्या है, ठीक है। तो ये भी एनसीईआरटी से, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि जीएनपी जो होता है, ठीक है, वो क्या होता है, GDP plus net factor income from abroad, net factor income from abroad. अब ये net factor income from abroad क्या होता है, ठीक है ना। अब है जैसे मान लेते हैं, इसमें हम सिंपल से आपको बता दें ये क्या होता है। जैसे मान लेते हैं factor income earn by the domestic factor of production employed in the rest of the world. जैसे मान लेते हैं कि फॉरेन में जो हमारे यहाँ का काम करते हैं, ठीक है, माइनस फॉरेन के कुछ लोग जो यहाँ पे काम करते हैं, है ना, फॉरेनर, फॉरेन में जो हमारे यहाँ के कुछ लोग काम करते हैं, ठीक है, और फॉरेन में जो कहीं और के लोग जो यहाँ पे काम करते हैं तो उसको घटा देंगे तो वो हो जाएगा नेट फैक्टर इनकम अब्रॉड, ठीक है ना, बाहर से, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसमें अगर पूछ रहा है कि G N, G D, G N P में क्या होगा, तो जी एन पी में वो सारी चीज़ें होंगी जो जी डी पी में होगी, क्लियर। तो अब हम लोग इसको बात करते हैं कि जी डी पी में क्या होगा। जी डी पी में क्या होगा कि आपकी जितने भी सारे होंगे कंज्यूमर गुड्स एंड सर्विसेज, ठीक है ना, aggregate production of final goods and services taking place within the domestic economy during a year, ठीक है। तो अब जैसे कि तो gross private domestic investment, net income from abroad, तो ये जीएनपी में होता है, तो फोर्थ तो ही है ही। Goods and service produce by the government, बिल्कुल गुड्स एंड प्रोड्यूस पूरी कंट्री में, है ना, final goods and service taking place within the domestic economy during a year, तो वो होगा। तो तीसरा और चौथा तो होगा ही होगा। अब gross private domestic investment and consumer goods and service, ठीक है, तो production of all goods and service हो गया, तो कंज्यूमर गुड्स एंड सर्विसेज भी इसमें होगी, और प्राइवेट डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट अगर आप कुछ कर रहे हैं तो वो सब भी इनकम में ही आएगा टोटल, ठीक है ना। So the answer is one two three and four, ठीक है, तो जीएनपी में सारे हो जाएंगे, ठीक है। ये आपको एनसीईआरटी में दी गई है, ठीक है ना। इसमें आपको GNP is equal to GDP plus net factor income है, नेट फैक्टर क्या है वो भी बताया गया है, एंड जीडीपी क्या है वो भी बताया गया हुआ है, ठीक है। तो एनसीईआरटी की क्वेश्चन है मैक्रो इकोनॉमिक।
Now next question है, which of the following statement best describe the content of theory of distribution. Now theory of distribution क्या है, ठीक है। थ्योरी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन क्या कहता है कि जैसे मान लेते हैं कि कोई प्रोडक्शन करने में, ठीक है, प्रोडक्शन करने में क्या क्या लगता है, जैसे कि मान लीजिए कि लैंड, ठीक है, जगह चाहिए, लेबर, कैपिटल एंड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें इसमें लगती हैं। तो थ्योरी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, इसको हम लोग थ्योरी ऑफ फैक्टर प्राइसिंग भी बोलते हैं, ठीक है ना। तो इसमें है कि जो भी मान लेते हैं कि पैसे आए हैं आपके पास में, ठीक है ना, तो ये सारे फैक्टर जो चार फैक्टर हैं उन सब की क्या कहते हैं उसको कि शेयर कितनी होगी उसकी डिटरमाइन करने का, ठीक है, समझ गए। वेल्थ जो होगी, जो भी आपकी इनकम होती है, ठीक है ना, वो ये सारे फैक्टर से कितना कितना होगा, आप समझ गए कि इसके क्या मान लीजिए कि आपके पास कोई कंपनी में एक हज़ार रुपये हुए तो आपके ये चार फैक्टर हैं, ठीक है, तो ये चार फैक्टर में लैंड का कितना शेयर होना चाहिए, लैंड का कितना, लेबर का कितना, कैपिटल का कितना, आप समझ रहे हैं, उस तरह से इसका हो गया। तो ये सिंपल से लैंग्वेज में आप इसको समझ सकते हैं। तो what is the answer, the distribution of income between the owners of factor resources, ठीक है ना। लैंड का जो लैंड वाले, लैंड का इतना हुआ, लेबर का इतना हुआ, पूंजी लगाए उसका इतना हुआ, ठीक है ना। तो ये होगा the distribution of income between the owners of factor resources. Factor resources कुछ भी हो गया, लैंड हो गया, लेबर हो गया, है ना, तो ये हो गया। ये आप, आप इसमें ऑप्शन देख के भी सॉल्व कर सकते हैं। The distribution of income between the centre and state government, ये तो होगा ही नहीं theory of distribution. The principle of just distribution of wealth and income, ऐसा भी नहीं है। The distribution of income among different individuals in a company, ये थ्योरी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है। ये थ्योरी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन आप देख लीजिए, चंपन नाम के एक थे, उन्होंने जो बताया था वो है। और भी बहुत सारी चीज़ें आप इसको रेस्ट पे देख सकते हैं, जैसे the share of land rent, the share of labour wages की तरह, the share of capital interest की तरह, जैसे मान लीजिए पूंजी आपने कहीं से लिया है तो उसका कुछ इंटरेस्ट होगा, द शेयर ऑफ ऑर्गेनाइजेशन मतलब प्रॉफिट। तो ये चा-, ये सारे फैक्टर का हम शेयर प्राइस निकालेंगे, ठीक है, वही थ्योरी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन या उसको फैक्टर प्राइसिंग भी बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है the demand for a factor of production is said to be derived demand. अब डिराइव्ड डिमांड क्या होता है ये आपको पहले समझना है। तो डिराइव्ड डिमांड जो होता है वो ये होता है कि आपको it stems from the demand from the final final product से जो डिमांड होती है वो होता है, ठीक है ना। ये फंक्शन ऑफ द प्रॉफिटेबिलिटी नहीं है, है ना, सप्लाई ऑफ कम्प्लीमेंट्री फैक्टर्स नहीं है, ठीक है ना, रिलेशन ऑफ वांट से ये कुछ अराइज ऐसा कुछ नहीं है। It stems from the demand of final product से जो डिमांड होती है, फाइनल प्रोडक्ट से जो डिमांड होती है वो होती है। So the answer is B. अब इसकी एक्सप्लेनेशन हमने विकीपीडिया से लिया था। In economics derived demand demand for a factor of production, demand for a factor of production is said to be derived demand और और intermediate good that occurs as a result of demand for another intermediate और फाइनल गुड्स, ठीक है ना। मतलब फाइनल गुड्स की डिमांड से जो डिमांड आती है फाइनल गुड्स से जो, वो बोलते हैं डिराइव्ड डिमांड, ठीक है।
Clear? In essence, the demand for a say a factor of production by a firm is dependent on the demand by consumers for the product produced by the firm. Final product जो होगा उसके डिमांड से जो आता है वो हो गया, ठीक है। Demand for all factors of production is considered as demand, derived demand. Clear? So derived demand हो गया कि जो फाइनल प्रोडक्ट होता है उसके डिमांड से जो डिमांड आती है उसको डिराइव डिमांड बोलते हैं। जैसे फाइनल प्रोडक्ट का जो डिमांड है, है ना, वो डिराइव डिमांड हो गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, whenever country set up free trade area they abolish all restriction on trade among themselves, ठीक है, and they abolish all restriction on import from outside country. So the answer is they establish a common external tariff on imports from outside countries. ये आंसर होगा कि भाई अगर मान लेते हैं कि अगर फ्री ट्रेड एरिया का किसने बनाया, अब मैं आपको इसका एक्सप्लेन करता हूँ। फ्री ट्रेड एरिया है, ठीक है, मान लीजिए ग्रुप ऑफ कंट्रीज होगा agree to eliminate traffic among themselves, अपने जैसे मान लीजिए चार दस कंट्री मिल करके कि हम तो अपने में सेम सेम ऐसे करेंगे, बट हम सारे जो हैं, ठीक है ना, दूसरी कंट्री के साथ सेम टैरिफ रखेंगे। क्योंकि अगर मान लेते हैं इससे फ़ायदा क्या होगा, मान लीजिए कि अगर मान लीजिए कि कंपनी ए है, बी है, सी है, डी है, इन सबने मिल करके बनाया कि भाई हम अपने आप में तो क्या करेंगे, टैरिफ जो है सो फिक्स रखेंगे, है ना, all restriction on trade among themselves अपने में। लेकिन मान लीजिए दूसरे कंट्री को कोई चीज़ ये भी बेच रहा है, कोई ये बी भी बेच रहा है, सी भी बेच रहा है, डी भी बेच रहा है, तो ए अगर किसी कंट्री को बाकी जो कंट्री होगा जो आउटसाइड इसके होंगे, ठीक है ना, उस पर कुछ बोलेंगे कि हम फिक्स रख लेते हैं, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होगा, मान लेते हैं कि ए अगर इनको सस्ता देगा, ठीक है, बी या बी सस्ता देगा, सी सस्ता देगा, तो इससे खरीदेगा, ठीक है ना। तो इसलिए जब ये ये बनाते हैं तो बोलते हैं चलो हम लोग अपने आप में तो ये टैरिफ रखते हैं, बट बाकी को बेचेंगे वो सेम टैरिफ रखेंगे, जिससे कि हमें बाकी ऐसा ना हो कि ऐसा कि कोई कम बेच दे और हमें घाटा नुकसान हो जाए। So free trade area occurs when a group of countries agree to eliminate tariff among themselves but maintain their own external tariff on imports from the rest of the world, ठीक है, जैसे नाफ्टा हो गया है ना, ठीक है, they establish a common external tariff on imports from outside country. So the answer is A. अगला क्वेश्चन है हमारा, which of the following area are the function of foreign investment promotion board. अब फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड के बारे में मैं आपको कुछ बता देता हूँ। देखो, जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट इंडियन गवर्नमेंट ने सेटअप किया था फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड, ठीक है, और ये foreign direct investment in India में उसको बस डील करता था। और इसके जो चेयरमैन होते थे वो industry secretary of the D P D I P P है, जिसका नाम हो गया D P I I T, department of promotion of industry and internal trade. पहले था department of industry promotion and promote policy. अब इनका एम क्या था, ठीक, एफ डी आई को प्रमोट करना, ठीक है, तो to review the execution of the foreign investment proposal, ठीक है, so to ensure expedition clearance of the proposal of foreign investment, एक्सपेडाइट करना, ठीक है ना, कोई प्रपोजल आया तो उसको जल्दी देख करके उसको करना। To review periodically the implementation of the proposal clear by the board ने जो भी प्रपोजल को क्लियर किया है कि हाँ ठीक है आप एफ डी आई ला सकते हो, इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, उसको रिव्यू भी करना है कि ऐसा है कि एफ डी आया है जिस काम से उससे हो भी रहा है कि नहीं। To undertake all other activities for promoting and facilitating F D I is considered necessary for time to time. समय समय पे, है ना, प्रमोट करना एफ डी आई को, ठीक है ना, एफ डी आई और फैसिलिटेटिंग एफ डी आई की necessary from time to time, ठीक है ना, कि ज़रूरी है एफ डी आई का। To interact with the F I P C being constitute separately by the ministry of industry के द्वारा एफ आई पी सी है उससे इंटरेक्ट करना। तो ये सारे आंसर सही है। आप इसमें अगर देखेंगे तो to review the execution of foreign investment proposal, to approve quickly, है ना, to communicate with the industry body, non government and government agency on issue that help in increasing flow of foreign direct investment in country, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा आ सके। ट्रांसपेरेंट गाइडलाइन बनाएगी। To communicate with the foreign investment promotion, F I P C foreign investment promotion council से भी कम्युनिकेट करेगा, है ना। वेरियस सेक्टर को आइडेंटिफाई करेगा जहाँ पे एफ डी आई की ज़रूरत है, है ना। और भी बाकी जो फॉर इनकरेजिंग, मतलब कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को इनकरेज करने के लिए जो एक्टिविटी होगा उसको भी वो आ, क्या कहते हैं, प्रमोट करेगा। Clear, so this is the answer. अगला क्वेश्चन है डियर मनी क्या होगा, ठीक है। तो डियर मनी क्या होता है आप देख लीजिए, ये बैंक है, ठीक है ना। अब बैंक को इंटरेस्ट रेट बढ़ाना है, टाइट पॉलिसी करना है, ठीक है, तो टाइट पॉलिसी करना है, ठीक है, किस चीज़ के लिए, अगर fight inflation and excess money supply, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा मनी सप्लाई मतलब कि मार्केट में बहुत ज़्यादा पैसा हो गया, ठीक है ना, तो क्या करेगा, इंटरेस्ट रेट को इंक्रीज करेगा कि लोग लोन ना ले पाए, कि और ज़्यादा पैसा ना हो जाए, है ना, तो टाइट पॉलिसी करेगा, तो उसको बोलते हैं कि मनी डियर मनी हो गया। सो आंसर क्या हो जाएगा आपका सर, ठीक है ना, तो डियर मनी है मतलब कि रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है सो हमारा हाई हो जाएगा, ठीक है। सो आंसर हो जाएगा सी, रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारा हाई हो जाएगा। क्लियर, मतलब क्लियर समझ में आ गया आपको कि अगर मार्केट में इन्फ्लेशन है, लोगों के पास पैसा ज़्यादा है, मनी सप्लाई ज़्यादा है, तो बैंक क्या ये क्या करेगा, आरबीआई टाइट पॉलिसी लाएगा कि भाई इंटरेस्ट रेट को बढ़ा दो, है ना, जिससे कि लोग उसको ले नहीं पाएगा, है ना, ठीक है, और जो चीज़ ले नहीं पाते हैं वो डियर हो गया, ओके, ठीक है। सो अब नेक्स्ट क्वेश्चन है Rangarajan committee on disinvestment of shares in public sector enterprise suggested that, इन्होंने सजेस्ट किया था कि the percentage of equity to be divested should be no more than उनचास परसेंट ज़्यादा नहीं होना चाहिए for industries explicitly reserve for the public sector and it should be either चौहत्तर सेवेंटी फोर और हंड्रेड परसेंट फॉर अदर। ये पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज का डिसइन्वेस्टमेंट के लिए बनाया गया था कि बोला गया था कि the percentage of equity to be divested should not be more than उनचास परसेंट ज़्यादा नहीं होना चाहिए, मतलब कि ओनरशिप अपने पास में होना चाहिए। Year wise target of disinvestment should be maintained, ऐसा कुछ इन्होंने नहीं बताया। So the answer is A.
ठीक है, तो आप देख सकते हैं department of investment and public asset management के वेबसाइट पे है। In April 1993 the Rangarajan committee recommended disinvesting up to 49% of PSC equity. 49% तक ही करेंगे तो 51% गवर्नमेंट के पास रहेगा, अगर 51% रहेगा तो ओनरशिप गवर्नमेंट के पास ही रहेगा। For industries explicitly reserve for public sector and over 74% in other industry, 74% से ज़्यादा अदर में करेंगे। ठीक है, सो इन्होंने बताया था, तो ये हमारा वन आंसर। ओके, अगला क्वेश्चन है कंसिडर द फॉलोइंग प्रोग्राम। ये सब कुछ प्रोग्राम है, credit linked capital subsidy scheme, micro finance programme, national manufacturing competitive programme, competitiveness programme, cluster development programme. ये किससे रिलेटेड है? इंप्रूविंग एग्रीकल्चर, देख के नहीं लग रहा है कि एग्रीकल्चर से होगा। They are programme related to micro small and medium enterprise, ये आंसर होगा। ठीक है ना। लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज को प्रमोट गवर्नमेंट क्यों करेगा, ये तो पहले ही से लार्ज है, है ना। They are programme to improve traditional cottage industry, इसको देख के नहीं लग रहा है, तो आंसर तो वैसे भी लगा सकते हैं, बाकी मैं सारे पे बात करता हूँ। Credit link capital subsidy scheme जो है ये micro MSME, ministry of MSME ने लॉन्च किया था सब्सिडी स्कीम, ठीक है ना, ठीक है ना, टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन के लिए। तो ये क्रेडिट लिंक कैपिटल सब्सिडी हो गया, कैपिटल मतलब टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन करने के लिए, ठीक है ना, सो कैपिटल सब्सिडी। इसके बाद आपको ये क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम, ये micro and small enterprise cluster development programme, ये to enhance the sustainability, competitiveness and growth of MSE by addressing common issue such as improvement of technology, उसके लिए भी ये प्रोग्राम लाई गई थी। इसके बाद माइक्रो फाइनेंस, स्मॉल लोन, छोटे छोटे लोन देते हैं बिना कोलेटरल के, है ना, और लोग इसमें क्या हो गया, तो ये माइक्रो फाइनेंसिंग भी हो गया। National micro finance competitiveness programme ये एमएसएमई के लिए है, to enhance competitiveness of MSE sector to take up global challenge, ठीक है ना, के लिए ये भी है। तो ये सारे जितने भी हैं वो सब्सिडी हैं, तो ठीक है ना, प्रोग्राम्स हैं जो एमएसएमई के लिए। ओके, अगला क्वेश्चन है the effects of an income tax on consumption, saving and investment are micro effects. अब देखो इसमें क्या होता है कि माइक्रो और मीन, इसमें क्या होता है, है ना, माइक्रो में क्या होता है कि जो माइक्रो होता है वो क्या होता है, इंडिविजुअल लेवल पे, है ना, इंडिविजुअल लेवल पे, माइक्रो का मतलब हो गया इंडिविजुअल लेवल पे या ग्रुप के लेवल पे आपको चेक कर रहे हो कुछ, या कंपनी लेवल पे, ठीक है। और जो मैक्रो हो जाता है वो हो जाता है आ, कि जो इंडिविजुअल लेवल पे क्या इफेक्ट पड़ता है वो माइक्रो हो गया। ये माइक्रो इकोनॉमिक्स में भी आप ऐसा ही है कि जो इंडिविजुअल पे बात होगी, जो इंडिविजुअल को इफेक्ट करेगा तो उसको बोलते हैं माइक्रो इफेक्ट्स, ठीक है। और जो बड़े को इफेक्ट करेगा, है ना, जैसे कि नेशनल इकोनॉमी हो गया, तो उसको हम बोलेंगे मैक्रो इकोनॉमी, ठीक है। तो मैक्रो माइक्रो समझ गए, तो माइक्रो इफेक्ट जो इंडिविजुअल को इफेक्ट करेगा। Now the effects of an income tax on consumption, saving and investment are micro effects. क्या ये माइक्रो इफेक्ट्स है? बिल्कुल, इनकम टैक्स इंडिविजुअल को मिलते हैं तो उस पर अगर मान लीजिए कुछ होता है तो उसको हम लोग माइक्रो इफेक्ट्स बोल सकते हैं।
ठीक है। और दूसरा क्या है, income tax is an example of direct tax. ये दोनों सही है, दोनों एक दूसरे का एक्सप्लेनेशन नहीं है। इनकम टैक्स तो डायरेक्ट टैक्स है, ठीक है, तो दोनों सही है, ठीक है। तो ये माइक्रो और माइक्रो इकोनॉमिक्स का मैंने बता दिया डिफरेंस, तो माइक्रो इफेक्ट आपको समझ में आ जाएगी उससे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, trade between two countries takes place on account of differences in cost. बिल्कुल दोनों दो कंट्री के बीच में अगर, अब ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि दो कंट्री के बीच में ट्रेड क्यों होता है, तो ये पूछा रहा है कि trade between two country take place on account of differences in cost. मान लेते हैं कि ट्रेड कब होता है, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे आप कुछ बना रहे हो, ठीक है, जैसे मान लीजिए कि इंडिया में कुछ बन रहा है और यूएस में कुछ बन रहा है, तो मान लीजिए कि इंडिया में लेबर कॉस्ट कम है, ठीक है, और अमेरिका में लेबर कॉस्ट ज़्यादा है, ठीक है। अगर अमेरिका में सेम लेबर कॉस्ट हो जाता, ठीक है, और चाहे कोई भी चीज़ सब चीप ही रहता, तो इंडिया अमेरिका से क्यों खरीदता, फिर यहाँ पे बना लेता। जैसे कि अभी सॉफ्टवेयर के सर्विस सेक्टर जो है सो इंडिया से लेते हैं अमेरिका वाले, क्यों? क्योंकि यहाँ पे लेबर सस्ती है वहाँ के कंपैरेटिवली। तो ये कह रहा है कि जो दो देश के बीच में जो ट्रेड होती है वो उनकी जो लागत होती है, है ना, उसके अंतर के कारण होता है। अगर दोनों जगह सेम लागत होगा, सेम कॉस्ट लगेगा कोई भी काम चीज़ करने में, ठीक है ना, तो ट्रेड होगा ही नहीं। तो ये हमारा सही लाइन है। दूसरा है different countries have different factor endowment, ठीक है, हर देश में अलग अलग फैक्टर्स होते हैं, ठीक है ना, ठीक है। और ये इंडाउनमेंट मतलब होता है, आप समझ लीजिए कि जैसे कि डिफरेंट फैक्टर इंडाउनमेंट डिफरेंट, जैसे मान लीजिए कि इंडिया में लेबर चीप है, है ना, जो फैक्टर्स होते हैं उनकी कैपेबिलिटी, कैपेसिटी आप कह सकते हो, कैप, कैप, चाहे लोगों की कॉम्पिटेंस कह सकते हो। जैसे फैक्टर में लेबर भी हो गया एक फैक्टर कोई भी चीज़ में, है ना, किसी भी चीज़ को बनाने में, तो लेबर जो फैक्टर है तो उसकी कॉम्पिटेंस भी होती है, है ना। तो हर कंट्री का अपनी अपनी कैपेबिलिटी है, तो वो बोला जा रहा है। सो आपका क्या आंसर हो गया इसमें, आ, ये दोनों सही हो गए, तो दोनों एक दूसरे से रिलेशन, रिलेशन भी है, तो ये इसको एक्सप्लेन भी कर सकता है, ठीक है ना। अगला है, ठीक है, foreign investment may affect a country's export performance. Foreign investment से एक कंट्री का फॉरेन अगर कर रहे हैं तो एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस को इफेक्ट करेगा, बिल्कुल। अगर मान लेते हैं कि विदेशी निवेश कुछ होता है तो एक्सपोर्ट को परफॉर्म, एक्सपोर्ट को वो इफेक्ट करेगा ही करेगा। अब इसका दूसरा है कारण, स्टेटमेंट टू है, जैसे inflow of foreign exchange may cause appreciation of local currency. मान लेते हैं कि फॉरेन का जो, अगर मान लीजिए कि foreign inflow of foreign exchange, ठीक है ना, विदेशी निवेश हो रहा है, तो स्थानीय जो मुद्रा है हमारा, लोकल करेंसी है, उसको अप्रिसिएट करता है, ठीक है ना, मूल्य वृद्धि कर जाता है, ठीक है, ठीक है ना। इसके कारण क्या होता है, प्राइस ऑफ एक्सपोर्ट कमोडिटीज़ की प्राइस जो होगा वो बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये हमारा सही है। अभी कैसे सही है, अब मान लेते हैं कि क्या होता है कि फॉरेन एक्सचेंज हुआ तो पैसे की वैल्यू ये हो गई, तो अब क्या हो गया कि इंपोर्ट सस्ता हो जाएगा, बाहर से ख़रीदना हमारा इंपोर्ट हो जाएगा चीपर, ठीक है, और एक्सपोर्ट जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, एक्सपोर्ट जो है वो डिक्रीज कर जाएगा। क्यों डिक्रीज कर जाएगा कि प्राइस बढ़ जाएगा, ठीक है, ठीक है, हमारे यहाँ प्राइस ज़्यादा हो जाएगा तो लोग दूसरी जगह से खरीदेगा। क्लियर, तो फॉरेन एक्सचेंज के ये हो गए हैं, तो दोनों हमारा सही है, सो आंसर ए हो जाएगा। क्लियर, अगला question, okay so this is all about the economic section. Now we are going to start with the geography and environment section. So ये करंट अफेयर्स में भी आप मान सकते हैं कि ये question, which of the following is not true of the Western Ghat के बारे में। तो ये उस समय न्यूज में था, क्यों न्यूज में था? आ, कि UNESCO declare 39 places in the Western Ghat as world heritage site in 2012, but 2012 में, ठीक है ना, बट ये हुआ नहीं था उस समय, बाद में हटा लिया गया था क्योंकि थर्टी नाइन्थ प्लेस जो था और फोर्टी प्लेस, फोर्टी प्लेस जो था वो धोलावीरा का हुआ है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में, धोलावीरा, ठीक है, और थर्टी नाइन्थ रमप्पा टेम्पल, ठीक है ना, रमप्पा टेम्पल को फोर्टी थर्टी नाइन्थ प्लेस मिला था। तो अब जो टोटल है वो 40 है। तो ये करंट अफेयर्स का ही आप मान सकते हो क्वेश्चन, अब टोटल है तो ये 2012 में 39 वाला जो है ये गलत है। It is one of the eight hottest hotspot biological diversity, नहीं, it okay so it is Western Ghat जो है one of the eight hottest hotspot of biological diversity in the world, ये बिल्कुल सही है। It has 2 reserve and 13 national park, ठीक है, ये उस समय के अकॉर्डिंग है, ठीक है ना, बट उस समय के अकॉर्डिंग आंसर ये था, बट ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, आप वेस्टर्न घाट के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ के जा सकते हैं, ठीक है। ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन था। Okay, Ayodhya is located at the bank of which river? ये फल्गु को हम लोग निरांजना रिवर भी बोलते हैं, निरांजना रिवर भी बोलते हैं, और, और ये गया के बाद ये, ये होता है, तो सरयू के किनारे हैं, ये सबको पता है, है ना। और यमुना जो है, यमुना के पास जो है वो कौन कौन सी नदी, कौन कौन सा शहर बसा हुआ है? Ayodhya is located at the bank of which river? तो यमुना के पास जो बैठा बसा हुआ है वो इलाहाबाद हो गया, आगरा हो गया, मथुरा हो गया। गंगा के पास हो गया आपको पटना हो गया, पटना हो गया, वाराणसी हो गया, है ना। ये गया होता है, गया के पास से बहती है, सो वाराणसी हो गया। एंड uh, कोलकाता भी हो गया गंगा के किनारे शहर, ठीक है ना। तो अयोध्या जो है सरयू के किनारे है, वैसे भी ये नॉर्मल क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है स्पेशल इकोनॉमिक जोन। अब स्पेशल इकोनॉमिक जोन के जो क्वेश्चन थे वो आपसे पूछा गया था दो हज़ार बारह में पूछा गया था, ठीक है। सो डेवलप टू, क्यों स्पेशल इकोनॉमिक जोन को डेवलप किया गया? ऑफकोर्स फॉर इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करने के लिए स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनाया गया था। तो generate additional economy activity throughout the country, beautify suburban areas, ये तो गलत हो गया। Upgrade the facility of the country side, ये भी नहीं है। So it's a promote investment from domestic and foreign sources, ठीक है, ये पिछले 2012 में भी पूछा गया था। ओके, अगला क्वेश्चन है green revolution in India was expeditiously feasible in zone. किस जोन में फिजिबल था? ये पंजाब में सबसे पहले स्टार्ट हुआ था, मतलब जहाँ पे इरिगेशन की फैसिलिटी थी वहाँ पे ग्रीन रिवॉल्यूशन शुरू की गई थी। नाइनटीन सिक्सटीज़ में शुरू की गई थी ये, नाइनटीन सिक्सटीज़ में। और इसमें क्या हो गया, जैसे कि हाई यील्डिंग High yielding H Y high yielding variety seeds थी और मैकेनाइज्ड टूल्स वगैरह, irrigation facility, pesticide and fertiliser का यूज। और एच वाई वी में जो है सो इरिगेशन की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, है ना। ये किसने किया था? एम एस स्वामीनाथन ने, है ना। और जो पूरे ग्रीन ऑफिस में पूरे वर्ल्ड का थे वो कौन थे? नॉर्मन हेड कौन थे? नॉर्मन ई बॉर्लॉग, है ना, बॉर्लॉग। और एम एस इंडिया में कौन था हेड इसके? एम एस स्वामीनाथन। तो ये उस जगह पे था जहाँ पे एश्योर्ड इरिगेशन था, कि मतलब कि ऐसा नहीं कि इरिगेशन की फैसिलिटी ना हो, ठीक है। तो पंजाब में शुरू हुआ था, ठीक है। This is the explanation. What is the correct sequence of tributaries of the river Ganga from west to east, है ना। तो this one is north south east west, तो इधर से इधर तक करना है। अब इसमें आपको डायग्राम आप देख लीजिए कौन कौन सी नदी है, यमुना, घाघरा, सोन, गंडक, कोसी। सो कोसी, ठीक है, गंडक, सोन, ठीक है, घाघरा, ठीक है, यही चार नदी है, ठीक है। यमुना, क्लियर, यमुना, घाघरा, सोन, गंडक, कोसी, यमुना, घाघरा, सोन, गंडक, ओके, गंडक है क्या? ओके, सोन, यमुना, यमुना कहाँ गया आपको? यमुना इधर आ गया, ठीक है, यमुना आपको दिख रहा है, सी, यमुना यहाँ है, देख लो, सो यमुना। तो अगर वेस्ट टू ईस्ट में करेंगे तो पहला यमुना होगा, है ना, और यमुना होगा पहला, फिर घाघरा होगा, है ना। तो, तो ये तो पहले ही चला गया, पहले क्या होगा? यमुना वेस्ट टू ईस्ट में, फिर घाघरा होगा। अब घाघरा के बाद पहले सोन होगा कि गंडक, पहले सोन होगा, घाघरा के बाद देखो यहाँ पे घाघरा है और यहाँ पे सोन है, ठीक है। तो यमुना, घाघरा, सोन, गंडक, है ना, एंड कोसी, कोसी सबसे लास्ट में। तो वेस्ट टू ईस्ट में करना है, तो ए इज द आंसर, ठीक है। गंडक के बाद सोन नहीं, ठीक है ना। So this is the answer है। तो ये डायग्राम आपको पता होगा तभी आप बना सकते हो इस क्वेश्चन को। अगला है कि कार्बन फुटप्रिंट क्या है। सो कार्बन फुटप्रिंट जो है आ, ये क्या है कि ओके, सो क्या है carbon origin which is rich in coal mines, ये गलत है। The amount of reduction in the emission of C O two by country, ये भी नहीं है कार्बन फुटप्रिंट। कार्बन फुटप्रिंट क्या होता है? The use of carbon manufacturing नहीं, कार्बन फुटप्रिंट होता है the amount of green house gases produce by our day to day, हमारी डे टू डे एक्टिविटीज से कितना ग्रीन हाउस गैस प्रोड्यूस होता है, सही ना। The carbon footprint is a measure of the impact our activities have on have on the अपने इन्वायरमेंट पे हमारी एक्टिविटी का क्या इम्पैक्ट होता है, है ना।
और क्लाइमेट चेंज पे क्या इफेक्ट होता है। It relates to the amount of green house gas produced in our day to day lives through burning fossil fuels for electricity, heating and transportation. बाकी कोई भी चीज़ से जो, अ, हमारी डे टू डे एक्टिविटीज़ से जो ग्रीन हाउस गैस इमिट होता है उसका है। ओके, अगला क्वेश्चन है बिसाइड रेजिस्टेंस टू पेस्ट, है ना, what are the other prospect for which, ठीक है ना, which plants have been genetically engineering. Genetically engineering के बेसिकली हमें फ़ायदा पूछे जा रहे हैं कि क्या फ़ायदे होते हैं, है ना। uh, ठीक है, पेस्ट्स के रेजिस्टेंस तो है ही, पेस्ट रेजिस्टेंस का हो गया कि रेजिस्टेंस, पेस्ट टू रेजिस्टेंस मतलब कि पीड़कों के जो रेजिस्टेंस है, जैसे कि कोई कीड़ा हो रहा है, उसके अलावा क्या फ़ायदा होता है जेनेटिकली इंजीनियरिंग का, ये क्वेश्चन हमसे पूछा जा रहा है। तो इसके क्या आंसर होगा? uh, पहला है कि हमारा पहला क्या है कि to enable with them with to withstand drought, है ना, तो सूखा का, सूखा से ये बनाना, ठीक है, बिल्कुल सही है, है ना। टू इंक्रीज, सूखा में भी उसको कोई प्रॉब्लम ना हो, ये फ़ायदा है। To increase the nutritive value of the produce, जो, आ, आपको, आ, जो प्रोड्यूस हो रहा है उसकी न्यूट्रिशन वैल्यू ज़्यादा हो, बिल्कुल ये भी सही है हमारा। To enable them to grow and do photosynthesis in spaceship and space station, space station में, अ, वो, अ, ग्रो करे उसके लिए जेनेटिकल इंजीनियरिंग करते हैं, ये गलत बात है, तो तीसरा होगा नहीं। और सेल्फ लाइफ उसकी इंक्रीज करे, है ना, वो सही है। तो one two and four is the answer. ये तो वैसे भी आप थ्री नंबर काट कर कट कर सकते थे कि स्पेस में करने के लिए जेनेटिकल इंजीनियरिंग कोई लॉजिकल है नहीं। Okay, so this is all about the आपको, अ, ज्योग्राफी एनवायरनमेंट के कुछ क्वेश्चन थे, करंट अफेयर्स भी रिलेटेड थे। Now we are going to start with the general science and computer application, ठीक है ना। एस पी एम क्या होता है, अब ये फुल फॉर्म है जो कि आपको पता होगा फुल फॉर्म, जैसे कि एस पी एम क्या होगा। तो एस पी एम जो पॉल्यूशन में होता है वो होता है सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर। ओके, दूसरा है एसिड रेन किस कारण से होता है, तो sulphur dioxide and, sulphur dioxide के कारण होती है पॉल्यूशन, एंड, नाइट्रोजन ऑक्साइड के कारण भी होती है। So acid rain is cause by the release of sulphur dioxide and nitrogen oxides into the atmosphere where they can they react with water, oxygen and other chemicals to become sulphuric and nitric acid, ठीक है ना। और उसकी जो पीएच वैल्यू होती है वो फोर पॉइंट फाइव से कम होती है, ठीक है ना। तो आसान सा क्वेश्चन था। अगला है कि डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, अब आप देखते होंगे न्यूज में डीएनए आप सब चेक होती रहती है कि तुम्हारा डीएनए हमारा डीएनए, तो ये जो होती है डिस्प्यूटेड पेरेंटेज के लिए होती है कि, अ, कौन किसका फादर है, चाइल्ड है या नहीं है, इसके लिए होती है, ठीक है, डीएनए। तो ये डिस्प्यूटेड पेरेंटेज के लिए, ठीक है ना, पेरेंटेज साबित करने के लिए कि ये जो चाइल्ड है वो इसका है कि नहीं, ठीक है ना, या जो कोई बॉडी मिलती है तो वो, अ, किसी इसी फैमिली की है या किस फैमिली की है उसके लिए। सो डिस्प्यूटेड पेरेंटेज हो गया, एड्स, येलो फीवर या कोई डिजीज़ के लिए नहीं है।
अगला क्वेश्चन है स्पैम। आप मेल में देखते होंगे कि स्पैम रहता है, है ना। तो स्पैम क्या होता है? A message distributed indiscriminately और सर्च इंजन। स्पैम एक सर्च इंजन है, नहीं। A command initiated by the sender and activity of the user, a message distributed discriminant, ठीक है। तो जो हमारा आंसर होगा, एक्टिविटी ऑफ यूजर भी नहीं है, अ कमांड इनिशिएटेड सेंडर कोई स्पैम भेज रहा है ऐसा कुछ नहीं है, अ मैसेज डिस्ट्रीब्यूटेड इनडिस्क्रिमिनेटली, ये हमारा आंसर होगा, ठीक है ना। इनडिस्क्रिमिनेटली क्या मतलब हो गया कि मतलब अंधाधुंध आप भेज रहे हैं कोई संदेश, बहुत सारे लोगों को भेज रहे हैं, तो वो स्पैम में चला जाता है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, in raising an object to a given height by means of an inclined plane as compared with raising the object vertically. मान लीजिए कोई वस्तु है, ठीक है, तो एक तो वस्तु को आप सीधे ऐसे उठा रहे हो, ठीक है ना, वर्टिकल प्लेन में, और एक है इस वस्तु को आप ऐसे उठा रहे हो, ठीक है ना, जैसे कि दोनों को मतलब ऐसे ही हाइट पे लाना है इस हाइट पे, तो एक वस्तु को आप ऐसे उठा रहे हो, ठीक है, और एक को आप इंक्लाइंड प्लेन में ले आ रहे हो, तो क्या रिडक कम होगा? सो इसमें अगर आपको आ, कैसे होगा, ये से ऊपर उठाएंगे और ये इंक्लाइंड प्लेन में उठाएंगे, force, there is a reduction in force to be applied, come force लगेगा। वर्क रिक्वायर्ड, ऐसा कुछ है नहीं, work required, distance covered, there is a reduction in distance covered. Raising, in raising an object to a given height by means of an inclined plane as compared with vertically के कंपैरिजन में इसमें क्या होगा, ठीक है ना, फ्रिक्शन फोर्स कम होगा, ठीक है ना। So the answer is D. Okay okay, अच्छा सॉरी, ये जो है, ये क्वेश्चन जो है हमारा वो फ्रिक्शन फोर्स का कुछ नहीं होगा इसमें, क्योंकि फ्रिक्शन फोर्स का तो कोई दोनों रिलेशन है ही नहीं इसमें। तो अब आ, किसी वस्तु को अगर वर्टिकली आप उठा रहे हो उसकी कंपैरिजन में आ, अगर उसको इंक्लाइंड प्लेन में उठाते हैं किसी फिक्स ऊंचाई तक, ठीक है ना, तो एक चीज़ की कमी होती है, that's a force to be applied. इसको दोनों में फोर्स का अंतर हो जाएगा ना, इसको यहाँ से यहाँ तक ऐसे वर्टिकली उठाते हो और यहाँ से ऐसे ले जाते हो, तो इसमें फोर्स के रिडक्शन होगी। Clear? So the answer is A. अगला क्वेश्चन है, sinusoidal sinusoidal transverse wave is travelling on a string, any point on the string moves in. अब ये सब क्वेश्चन है जिन जो साइंस के बैकग्राउंड के वो बना सके। सिंपल हार्मोनिक मोशन है with the same angular frequency as that of the wave के जैसा ही होगी। ये कैसे होगा आप देख लीजिए कि ऐसे जो स्ट्रिंग में अगर स्ट्रिंग को आप कैसे यहाँ से यहाँ तक बांधे हुए हैं उसको आप हिला दोगे तो कैसे होगा, ऐसे ऐसे चलेगा, ठीक है ना। सो साइनसॉइडल ट्रांसवर्स वेव, ये साइनसॉइडल ट्रांसवर्स वेव है, is travelling on a string, string पे चल रहा है, any point on the string moves in, किस कैसे मूव करेगा, with the same angular frequency as that of the wave के जो होगा उसी तरह से ये करेगा। इसकी मैंने एक्सप्लेनेशन की है, ठीक है ना।
सो ये ऐसे चलेगा, है ना, सेम, बस फ्रिक्वेंसी सेम होगी। Clear, angular frequency. The device that work with computer system as soon as they are connected are described as, उसको क्या बोलते हैं। अब इसमें कुछ कुछ चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए कि हॉट स्वैपिंग, थोड़ी बहुत एक दो चीज़ें भी अगर पता चल जाए तो क्वेश्चन बन सकता है। हॉट स्वैपिंग क्या होता है कि अगर मान लेते हैं कि कुछ रिप्लेस करना है, है ना, किसे कुछ रिप्लेस करना है या आपको कुछ एडिशन करना है। एडिशन किस चीज़ का, एडिशन ऑफ कंपोनेंट, कोई कंपोनेंट को आपको ऐड करना है, ठीक है ना, किसमें, इन कंप्यूटर सिस्टम, किसी कंप्यूटर सिस्टम में आपको ऐड करना है, ठीक है ना। बट इसको क्या करना है, विदाउट, लेकिन कंप्यूटर को बिना बंद किए हुए, ठीक है, डाउन, ठीक है, तो विदाउट शटिंग डाउन, ठीक है। तो इसका आंसर होगा plug and play. So plug and play क्या होता है कि part of Windows that enables a computer system to adopt to hardware change. कोई भी हार्डवेयर अगर चेंज करते हैं तो एकदम मिनिमम इंटरवेंशन टाइम में ये, ये हो जाता है। तो वही पूछ रहा है, the device that work with computer system as soon as they are connected, जैसे ही कनेक्ट करेंगे तो वो वर्क करने लगेगा कंप्यूटर सिस्टम को, तो उसको बोलते हैं प्लग एंड प्ले। ये हम सारी बेस स्वैप वगैरह सारी हमने डिस्कस की है, तो आप देख लेना। नेक्स्ट है, which one of the following software application would be the most appropriate for performing numerical and statistical. ये है आपको स्प्रेडशीट। ये आप देख सकते हो कि एनसीईआरटी में भी दी हुई है कि spreadsheet is a configuration of rows and column, rows are horizontal vector while column are vertical vector. Spreadsheet is also known as worksheet. It is used to record, calculate and compare numerical और फाइनेंशियल डाटा, ठीक है। तो ये होगा spreadsheet. Graphics package, document processor और डेटाबेस नहीं होगा, आंसर क्या होगा, स्प्रेडशीट। अगला क्वेश्चन है जीपीएस के बारे में, कौन सा सही है, है ना। सो, सो जीपीएस सब लोग यूज करते हैं डायरेक्शन के allow accurate time stamping on ATM transaction, बिल्कुल सही है। GPS relies on a set of satellite for transferring signal world wide, बिल्कुल ये सैटेलाइट से होता है, तो सी इज द आंसर। अगला क्वेश्चन है cellular technology involves in stages called generation where. Cellular technology के जनरेशन के बारे में है, तो इसका क्या होगा, इसमें होगा कि two G technology has two standard, ये सही है। टू जी टेक्नोलॉजी का दो था, एक सी डी एम ए और एक जी एस एम ए, तो second is right. Two G technology है C D M standard, three G has G S M, ये गलत है, टू जी का ही दोनों था, ठीक है। और generation represents the number of subscriber, नहीं, जनरेशन है कि आप सोच लीजिए कि फर्स्ट जनरेशन थोड़ी सी डेवलप करके फिर सेकेंड जनरेशन होती है, फिर थोड़ी से कुछ और चीज़ें चेंज करके थर्ड जनरेशन। जैसे आप, जैसे एप्पल के फ़ोन में भी क्या होता है कि एप्पल के फ़ोन में फर्स्ट जनरेशन, सेकेंड, अब फोर्टीन थर्टीन चल रहा है, ठीक है ना, तो सब्सक्राइबर पर डिपेंड नहीं करता है। सो तो ये नहीं होगा फर्स्ट थ्री, तो two is the answer. Next question है LAN WAN MAN are computer network covering different voice, तो एल डब्ल्यू एन एम क्या है? एक होता है local area network, wide area network और metropolitan area network. So the answer is C.
नेक्स्ट है क्लाउड कंप्यूटिंग। क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होता है कि आपको जो सेविंग होती है, है ना, ये a distributed computer architecture that provides software infrastructure and platform just as required by application user, ठीक है ना। So the answer is this. ये एक्सप्लेनेशन है। Cloud computing technology gives user access to storage file, software and service through their internet connected device, है ना। Computer, smartphone, tablet and wearable. Cloud computing providers storage, store and process data in location that separate from. आप कंप्यूटर पे ही कुछ भी सेव कर लेते हैं, that's a cloud computing technology. Next है नैनो टेक्नोलॉजी। तो नैनो टेक-, नैनो टेक्नोलॉजी क्या हो गया? It is the technology of creating materials and device atom by atom, सही है। Physical property changes at the nanometer, बहुत छोटे छोटे होते हैं नैनो टेक्नोलॉजी में। Chemical property change at the, तो बहुत छोटा छोटा चेंज होता है। So the answer is D. Okay, the method of communication in which transmission can take place in both direction, दोनों डायरेक्शन में होता है, उसको क्या बोलते हैं? तो जो दोनों डायरेक्शन में होता है उसको हम लोग बोलते हैं half duplex.
आपका है ना
Clear.
वो सब है अभी तक क्लोज नहीं हुआ, वो
A collection of program that controls how the computer system runs and process information is called, उसको क्या बोलते हैं? That's a operating system.
नहीं होगा।
ठीक है, अब इसमें देखो कंपाइलर क्या होता है, हाई लेवल से लो लेवल में अगर चेंज करते हैं तो कंपाइलर, और असेंबली कोड से अगर मशीन कोड में करते हैं तो उसको बोलते हैं असेंबलर। ठीक है, एस एम पी एस क्या है?
री एनालाइज करने का टाइम
तो एस एम पी एस जो है आपको switch mode power supply.
नहीं कि हाँ हमको
Okay, U S B क्या हो गया ये सबको पता होगा, universal serial bus. Okay, so this is all about the science and computer application part. Now we are going to start with the current affairs section.
Inspection report तो नहीं
So what is Know India program? Know India program क्या है? Program for children age 12 to 15 years from rural areas to make them aware of different, नहीं, ये फॉरेनर के लिए है, है ना। अब program for diaspora youth to promote awareness among them about different aspect of India, culture vulture के बारे में बताने के लिए स्टार्ट लॉन्च किया गया था। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के बारे में, इंडियन ओरिजिन यूथ 18 से 30 वर्ष के बच्चों के लिए। सो 21 दिन का प्रोग्राम है ये, या आप इसका पढ़ लेना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है नेशनल टेलीकॉम पॉलिसी 2012 में कौन सा सही है, ठीक है ना। तो नेशनल, अ, टेलीकॉम पॉलिसी में क्या सही है? इसमें broadband for all within a minimum download speed of 2 megabit per second, सबको 2 मेगाबिट से, अ, कम से कम 2 मेगाबिट पर सेकेंड से ज़्यादा मिनिमम डाउनलोड स्पीड देना है। 39 टू 70% नेक्स्ट 5 ईयर्स में टेली डेंसिटी इंक्रीज करना है और रोमिंग चार्जेस को ख़त्म करना है। तो ये तीनों सही है। अब ये आपको देख लीजिए, नेशनल टेलीकॉम पॉलिसी 2012, broadband of for all with a minimum download speed of 2 M B per second. इसके बाद क्या है, increase rural teledensity from 39 to 70 by 2017 and 100% by 2020।
One nation one licence regime with no roaming charges and nation wide number portability, ठीक है, ये है। और यूनिफाइड लाइसेंसिंग है, लिबरलाइजेशन ऑफ स्पेक्ट्रम है, ये सारी थी। अगला क्वेश्चन है amongst the following who is the latest recipient of Bharat Ratna. अभी सबसे लेटेस्ट में किसको मिला है? तो ये उस समय की अटल बिहारी वाजपेयी को मिला था, बट अभी जो लेटेस्ट है नानाजी देशमुख, भूपेन हजारिका को 2019 में मिला था, 15 में मदन मोहन मालवीय, अटल बिहारी वाजपेयी और प्रणब मुखर्जी को भी 2019 में मिला था। उससे पहले 15 में अटल बिहारी वाजपेयी को मिला था। तो लेटेस्ट में आप याद रखना नानाजी देशमुख। अगला क्वेश्चन है large hadron collider used in the CERN project is a particle accelerator located on किसके बॉर्डर के बीच में है? तो ये आप देख लीजिए कि large hadron collider is the most powerful particle accelerator ever built. The accelerator site sits in a tunnel 100 metres underground at CERN, the European Organisation for Nuclear Research on the France Swiss border near Geneva Switzerland.
अपना दोनों में भी प्रॉब्लम
तो ये फ्रांस और Switzerland, so the answer is D.
पाया वो सब
अगला क्वेश्चन है आईएमएफ के बारे में, ठीक है, कौन सा आईएमएफ के बारे में सही है? India is a founding member, बिल्कुल सही है। 4% कोटा नहीं है इसका, अभी 2.75 है।
कर रहा है कि
और फाइनेंस मिनिस्ट्री से ये, ये भी ये सही है। So 1 and 3 is right. IMF conducts regular review of the India's economic status under article 4, ये भी सही है। So 1, 3 and 4 is the answer, ठीक है।
अब उसको बोल रहा है कि
फाउंडिंग मेंबर है, finance minister of India ex officio governor of the board of RBI governor alternate governor, 2.75% इसका कोटा है। और आर्टिकल 4 में आईएमएफ हमेशा चेक करता रहता है कि जो इकोनॉमिक फाइनेंशियल और जो मेंबर स्टेट हैं, मेंबर कंट्री हैं, ठीक है ना, उसके कैसे हैं, ठीक है ना, डेवलपिंग है या डेवलप्ड हो गया, उसके अकॉर्डिंग उनको जैसे कि पैसे वैसे देने में सही होता है। ओके, अगला है F D I inflows are correct, ये तो करंट अफेयर्स के क्वेश्चन है, ठीक है ना। सो उस समय के अनुसार से ये सारे सही है, इकोनॉमिक सर्वे से ली गई थी, है ना। सो अभी तो आप, आप अभी के अनुसार से कर लोगे। So 1, 2 and 3 all are right, ठीक है। ओके, अब मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स जो है कौन सा है? So extreme poverty and halting the spread of HIV, ये होगा, क्योंकि आप देख लीजिए एक्सप्लेनेशन में इसमें एक्सट्रीम पॉवर्टी, 1 मिनट, जो मिलेनियम डेवलपमेंट गोल था उसमें आपको ये सब थी, आ, जैसे कि सॉरी इसमें आया नहीं है, eradication, eradicate extreme hunger and poverty, ठीक है ना।
पैसा मांगा हुआ था। होगा तो हमारे
इरेडिकेशन टोटल 8 है, eradication extreme hunger and poverty और combat H I V AIDS, malaria and other disease, तो ये ही होगा। Develop a new variety of food grains, ऐसा कुछ है नहीं, और नहीं ऐसा नहीं है।
गांधीनगर जाते हैं
To ensure the population does not increase the least developed country, population का भी कुछ नहीं है। चाइल्ड मोर्टेलिटी को रिड्यूस का है, ओके। जेंडर इक्वलिटी को प्रमोट करने के लिए है, मैटरनल हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए है, हरिकन वगैरह नहीं है। तो answer is A. Okay, so this is all about the 2015 PDF आपको P Y P Q underscore P D F में मिल जाएगा। So thanks for watching.
आज भी वही सीन है जितना।